चलिए दस्तों स्वागत है आप सभी लोग का गुरूप्टी मैट्स एस्पेशल में तो बात कर लेते हैं ऐसा यानि सिंपल इंट्रेस्ट किजिए हम लोग हिंदी में साधारन व्याज के नाम से जानते हैं देखें गुरूप्टी के लिए तो दुरघटना घटी बाद में अगर वीडियो पसंद आए कोस्टन्स कॉंसेप्ट पसंद आए तो चैनल को कर दिजेगा सब्सक्राइब तो देखें पहले कोस्टन्स का सोलुशन कहता है कि नेहा की 8,000 रूपया की रासी कितनी की 8,000 रूपया की रासी एक निश्चित साधहारन ब्याज दर पर पर 3 वरसों के बाद 0,900 रूपया हो जाती है mostly नेहवा जो है kidnapped झो है न ये नेहवा ये आट हजार रुपई किसी को कर्ज पर देती है ठीक और तीन वर्ष के बाद उसका हो जाधा है 900 रुपई या अब देखे कहता है कि यहीं क्या करते हैं अब क्या करना है व्यास अगर दूपर्थिफद बर्थ जाती है तो इसे कितनी राशी प्रांपत होती यानि अभी जो वह भी सो र्यक्ता को सबतों हाँ दीने हुआ तौह नि जब सब्सक्रमानों makers रॉय सब्सक्राइब तो इसमें मुल्धन और ब्याज भी तो यह क्या हो गया मिसरधन तो अब बताएं कि आगर हम बढ़ाएंगे कितना दूपरतिशत से तो आप जो टोटल पैसा मिलेगा वह हमको कितना मिलेगा तीन वर्ष के बाद तो अब देख सकते हैं यहां पर्तिफत आप SI कितना हो जाएगा तीन दूना छे पर्तिफत अगर पर्तिफत आप ऐसा आप लोग को नहीं निकालने आता है तो ऐसे हम पिछले वीडियो में बताएं डिसकेशन में डाल देंगे फिर भी थोरे से देख लिजेगे पर्तिफत आप SI बराबर जो होता है वह होता है रेट गुना टाइम क्या होता है रेट गुना टाइम हो जाता है ठीक है रेट आप देख सकते हैं यह दू पर्तिफत हो गिया और टाइम हो गिया तीन पर्तिफत तो इसी कॉंसेप्ट में हम लोग सारे कोशन्स को एकदम सॉल्व करेंगे तो देखिए पर्तिफ हमें 100 तो 20 से 20 जाएगा ठीक तो बच गया कितना छे आर्चक 48 कितना हो गया भाई आर्चक 48 तो यह हो गया 480 अब इसी 400 को आप क्या किजिने यहां पर जा करके एड कर दीजे जैसे ही इस 400 को अगर हम यहां पर एड करेंगे न तो मेरा एंसर निकल जाएगा देख लिजे 46 एड करेंगे तो यह 0 8 के 8 और 426 और यह 9 के 9 तो हो गया 96 आस से कितना हो गया 96 तो आप देख लिजे वीडियो में लेते हैं आपके सामने दूसरा कोस्टन तो देखे दोस्तों इस दूसरे कोस्टन का सोलोशन जो आपके स्क्रीन बड़ पर अभी लिये हुए कहता है सार्थी ने एक बैंक में देखें नजर हटी तो दुर घटना गाती हम आपको बताएं कहता है न कि नजरे जिस पर बैंक द्वार आठ परतिसत साधारन ब्याज वार्शिक दे था जिस पर कितना था आठ परतिसत साधारन ब्याज वार्शिक दे था यानि कि हर वर्ष उसको कितना था आठ परतिसत वार्शिक ब्याज यदि सार्थी ने धन पांच साल के लिए बैंक में रखा CashTS केमा किया था न वो कितने वर्ष तक रखा पाँच साल तक रखा और उसको हर वर्ष मिल ता था आठ surprise numbers Kenya करेगा नहीं बताना है कि टूर्टर इसका रूपया कितना होगा यानि पांच साल बाद हो कितना जाएगा यह नहीं बताना है हमको सिर्फ इतना बताना है कि इसका ब्याज और जित कितना करेगा पांच साल में तो सिर्फ ब्याज निकालना है तो चलिए इसको सर्फ क्या करते हैं सॉल्व करते हैं देखिए सबसे पहला आपको काम तो वही करने परतीफ़त अब ऐसा ही ढून लेना और इसमें निकालना भी वही है शिर्फ ब्याद तो देख लिए यहां पर रेट कितना है आठ परतीफ़त और टाइम कितना है पांच वर्ष तो परतीफ़त अब ऐसा है अनिकी 40% तो आप भी देख लिजिए यह है 31 25 कितना है 31 25 और इसका अगर हम 40 परतीफ़त अगर निकाल देंगे तो यहीं न मेरा ब्याज निकल जाएगा क्योंकि ब्याज मेरा कितना टूटल हो गया 40% क्यों क्योंकि हर वर्ष हम को हर वर्ष उसको मिल रहा था आठ परतीफ और पांच साल तक क्या किया वो बैंक में जमा रखा अपना पैसा तो पांच साल के बाद जब उसको टोटल ब्याज मिलेगा तो आठ पंचे कितना मिलेगा तो आप देख लिजी कितना मिल रहा है तो देके 10,10 कटेगा ये उपर ने दू और ये हो जागा 5 अब इसको इससे कार देते हैं इसको इससे जब काटेंगे तो कितना हो जागा 635 तो चलिए 625 हो जागा ठीक आब ये 625 गुना दू तो कितना हो जागा 1250 रुपईया यानि कि इसको टोटल जो रुपईया मिलेगा पांच वर्स के बाद ब्याज शिर्फ ब्याज वो मिलेगा 1250 रुपईया तो चलिए हम चलते हैं अब options की ओर जब मैं questions बनाता हो तो जाता हूं options की ओर तो options में जब हम देखते हैं तो उपर में 12 अब ये तो नहीं होगा ये है 1250 भी options मेरा correct हो जाएगा और वही होगा मेरा फाइनली एंसर अब आप देख सकते हैं कि ये questions का पुझा था आर्वी गुरूप डी 289 2018 को ये questions पूछा गया तो है ना गुरूप डी math special तो चलिए अब हम इसको मीटाते हैं और क्या करते हैं तीसरा questions लेते हैं तो बने रहे हैं मेरे साथ लाश तक और आनंद उठाइए इ 80 पर 10 वर्सों में कितना ब्याज प्राप्त होगा 10 वर्सों में कितना ब्याज प्राप्त होगा यदि ब्याज की धर है न वह 7.25 परतिसात वारशिक हो यानि कि हर वर्स को कितना ब्याज मिलता हो 7.25 परतिसात और कितने वर्सों तक मिलेगा भाई तो 10 वर्सों तक ये ब्या तो हम जाएंगे और टाइम के पास तो रेट कितना है 7.25 पर्तिफद 7.25 पर्तिफद ठीक है और गुना ये है 10 वर्स जब इसको गुना करेंगे तो हो जागा 72.5 पर्तिफद तो पर्तिफद अब ऐसा है कितना गिया बातर पॉइंट 5 पर्तिफद तो हमको निकालना क्या है यानि कि कितना पराप्त होगा सिर्फ और शिर्फ निकालना है दस बर्सों का तो राशी कितनी है देख लीजे 16 रुपईया राशी है तो इसको हम इतना से करेंगे 72.5 और देखिए ये 100 तो हम क्या करें 100 अब ये 0 भी सब्सक्राइब जाएगा तो यह एक आ जाएगा अप चलिए काड़ते हैं यह 202 धो जिरु जाएगा जब इसको पूरा गुणा की जैगा ना तो इसका आप गुणा करेगा तो आजाएगा 1160 और यह नीचे में 10 तो फिर एक जिरु फिरुभी जिरु जाएगा तो आपका जो आइनसर आजाएगा वह 1107 रूपिया जाने कि यह जो ब्याज अर्जित करेगा न तो वह करेगा 1107 रूपिया अर्जित करेगा कितने वर्सों में तो 10 वर्सों में ठीक है तो चलिए इस को संस्ट को भी हम क्या करेंगे मिट आएंगे और लेंगे आपके पर पर एक चौथ कोसंस एकदम धमाके दार देखे दूस्तों इस चौथा और आखरे कोसंस का सोलूशन कहता है कि आठ परतिशत लाघ्ज की दर पर एक रासीध च्छे पुर्णा लाट इ arma device चार वर्सों तो आप ही बताईए कितने रुपिया थी तो देखे सबसे पहला आप काम करिए एक परतिस्थ अपट आप एसा ही निकाल लिजे ठीक है कितना परतिषुट अपर तक पैसा है निकालने के लिए और पूरना टायम पर जाते हैं तो रेट है आठ और टायम है छेट चाटा-बिस दिया हुआ है तो यह जो भैली दिया हुआ है नहीं यह वैलियु दिया हुआ है मिश्रधन का तो हम यह भी निकाल लेंगे मिश्रधन का तो यहां से हो जागा गेस Après Chown परतिसत कमान हो जाएगा नौ सथो भीस तो आपको बताना है हंडेड़ परतिससत कमान। यानि कि शुरुआत में कितना था यानी कि मुल्धन हमको निकालना है तो यह हो जाएगा 940 टिवाइड़ बाइड़ एक सचो बन और गुना यह क्या हो जाएगा एक गुट हैगा तो जा करें गया कितने चैना और अहीं होगा आपको सब्सक्राइब यह नहीं होगा यह वाला किने देख बैकें अब श्युट और एक कोर्शनों का पुछा आरावे गुरूप डी तीन दस दुआजार अठारों का पूछा वात और कोई डाउट हैस आप लोग को अगर कुछ नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए लाइक करिए और सेर करिए एकदम भरपूर में और भाई को आगे भरने का मौका देजिए